Hello friends, welcome back Roja with family vlog. आज मैं आप लोगों के लिए एक रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि रिवर Prawn Curry. होप कि ये रेसिपी आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल होगी, साथ ही साथ अच्छा लगेगी। तो वीडियो अच्छा लगे तो आगे जरूर शेयर करें, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब, सब्सक्राइब के साथ साथ पास में जो बेल बटन है उससे प्रेस करके ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा, ताकि मैं जितनी भी वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। सबसे पहले हमको क्या करना है ना, अब Prawn Curry के लिए हमको सबसे पहले प्रॉन को फ्राई करना है। तो यहाँ पर प्रॉन को ड्रेसिंग करके अच्छे से मैंने फ्राई कर रही हूँ। प्रॉन हमारा फ्राई हो, हो जाने के अंदर ही अंदर हम मसाला को प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कम, बहुत ही कम मसाला में हम लोग करी बनाएंगे। यहाँ पर मैंने रखा हूँ तीन प्याज, एक लहसुन, अदरक दो से तीन इंच का छोटा पट, बेबी पटाटोज पाँच से छः, टमाटर दो मीडियम साइज़ का, हरा मिर्ची तीन, बस इतना ही मसाला हम लिए हैं। इसके साथ साथ हम गरम मसाला लेंगे, जैसे कि दालचीनी, इलायची, ऐसे करके कुछ मसाला लेंगे। तो पहले ये सबको छेल लेते हैं। तो लहसुन, अदरक, प्याज ये सब छेल लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैंने मिक्सी का जार ले लिया, प्याज को ऐसे ही कट करके रखा हूँ, लहसुन और अदरक को अच्छे से छेल चुका हूँ। तो ये सारी की सारी मसाला हम लोग मिक्सी में डाल लेते हैं एंड इसको अच्छे से एक पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए अदरक और लहसुन मैंने दे दिया हूँ, प्याज को थोड़ा सा बड़ा साइज़ करके कटा कट किया हूँ क्योंकि ये हमारा ग्राइंडिंग होगी। तो फ्रेंड्स देखिए प्याज भी मैंने दे दिया हूँ, बहुत ही लो मसाला मैं यूज़ किया हूँ। तो इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ही एक चीज़ स्किप कर गया, दालचीनी ऐड किया था, इसको मैंने पेस्ट बनाने वाली हूँ। और यहाँ पर थोड़ा सा आलू को, जो आलू मैंने लिया था उसको बॉइल्ड करके ऐसे ही कट करके रख दिया हूँ, टमाटर को कट करके रखा हूँ। यहाँ पर जो हमारा मसाला पेस्ट बन गई है। तो यहाँ पर जिसमें हम प्रॉन को फ्राई किए थे सेमी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल देकर थोड़ा सा ज़ीरा ऐड कर दिया हूँ। ज़ीरा में वन टीस्पून दिया हूँ। उसके बाद इसमें ये मसाला को दे दिया, इसको अच्छे से मिला लेंगे प्याज, लहसुन और अदरक को। तो इसको देने के बाद हम अच्छे से मिला लेंगे इसको। इसको लगभग में हम लोग थोड़ा ज़्यादा टाइम, जैसे कि सात से आठ मिनट तक मिलाएंगे, क्योंकि हम मसाला जितना परफेक्ट बनेगी इस करी हमारा उतना ही परफेक्ट बनेगी। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसको देने के बाद इसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं कुछ टाइम के लिए, जैसे कि मसाला हमारा मसाला से पानी निकल जाएगी एंड ऑयल छोड़ेगी, तभी हमको पता चलेगा कि मसाला हमारा बिल्कुल बन चुकी है। तो इसको ऐसे ही बीच-बीच में हम मिलाएंगे, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए प्याज, लहसुन, अदरक का मसाला हमारा कलर चेंज हो गई है एंड ये बनने वाली है। थोड़ा सा ही देखिए बन चुका है, इससे ऑयल छोड़ रही है एंड इसका जो खुशबू भी चेंज हो चुका है। मसाला हमारा बिल्कुल परफेक्टली बन चुका है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे पाउडर का मसाला।
तो फ्रेंड्स पाउडर मसाला मैंने इसमें ऐड कर दिया हूँ। वो वीडियो शायद स्किप हो गई। इसमें मैं वन टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर और टू टेबलस्पून धनिया पाउडर एंड उसके साथ साथ थोड़ा सा गरम मसाला, क्वार्टर टीस्पून गरम masala and curry powder quarter teaspoon इतना ही ऐड किया हूँ। थोड़ा सा ज़्यादा ज़ीरा धनिया पाउडर ऐड किया हूँ। फिर ये दस, दो तीन मिनट के बाद टमाटर ऐड कर दिया। टमाटर के बाद मैंने दे रही हूँ नमक, क्योंकि टमाटर हमारा जल्दी पक जाएगी नमक की वजह से। तो हल्दी पाउडर भी मैंने दे चुकी हूँ। तो टमाटर देने के बाद इसको हम जो मिक्स कर लेते हैं कुछ टाइम के लिए, जैसे कि पाँच से सात मिनट तक, ताकि हमारा टमाटर अच्छे से मसाला के साथ मिल जाए। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर टमाटर भी हमारा बॉइल्ड हो चुका है और मसाला के साथ साथ मिल धीरे धीरे मिल रही है। यहाँ पर अभी हम दे रहे हैं प्रॉन।
ଏବେ କପୟାକୁ କଣ କଲି ଦେଖ।
यहाँ पर मैंने आधा किलो प्रॉन यूज़ किया हूँ।
ଏବେ କପୟାକୁ କଣ କଲି ଦେଖ।
आप चाहे तो एक किलो ज़्यादा भी ले सकते हैं और मसाला भी अपने हिसाब से
ଆଳୁ ପକେଇ କଷିନୁ ତ?
ଏବେ ଆକୁ କଣ କଲି ଦେଖ।
आप लोग ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इसको प्रॉन डाल के मैंने थोड़ा सा मिला लूँगी।
ଲୁଚି କରିଦେଲି। ଏବେ କପୟାକୁ ଲୁଚି କରିଦେଲି।
इसके साथ साथ अगर आप काचा आलू यूज़ कर रहे हैं,
ଦେଖୁନା ତମେ।
ସୋନମ ମ୍ୟାଡ଼ାମ।
जैसे कि बॉइल्ड नहीं करेंगे, ऐसे ही कच्चा डालेंगे, तो प्रॉन के साथ साथ भी आप लोग मसाला के साथ फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बॉइल्ड आलू यूज़ कर रहे हूँ, इसीलिए मैंने आलू थोड़ा लेट डालूँगी, नहीं तो आलू हमारा अच्छे से जो ये होता है ना ग्रेवी के साथ मिल जाएगी और ग्रेवी हमारा ज़्यादा तीखा हो जाएगी, मतलब कि खाने के लिए बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसमें प्रॉन को थोड़ा सा टाइम के लिए डाल के पानी दे दिया और मिलाकर मसाला के साथ मिलाकर पानी दे दिया, स्वाद के हिसाब से नमक दे दिया, हल्दी पाउडर एंड थोड़ा सा ही मैंने यहाँ पर फ़िश मसाला डाल दिया। तो फ़िश मसाला डालने के बाद हम लोग इसको अच्छे से मिला लेंगे। फ़िश मसाला यहाँ पर वन टीस्पून मैंने यूज़ किया हूँ। तो इसको हम थोड़ा टाइम के लिए छोड़ देते हैं, जैसे कि प्रॉन के अंदर मसाला घुस जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर प्रॉन को डालने के बाद कुछ ही टाइम, जैसे कि चार से पाँच मिनट तक हम मिलाएंगे। फिर अभी हम इसमें आलू को ऐड कर देंगे, जो बॉइल्ड हुआ आलू। तो आलू को मैंने ऐड कर दिया। आलू को ऐड करने के बाद इसको मसाला के साथ दो तीन मिनट के लिए हम लोग मिला लेंगे, जैसे कि मसाला आलू के अंदर भी घुस जाएगी और अच्छे से आ, मतलब कि खुशबूदार और टेस्टी बन जाएगी। तो फ्रेंड्स अभी हम इसमें पानी डालेंगे, जितना पानी हमको करी में चाहिए। आप चाहे तो ऐसे ही इसको खा सकते हैं या तो करी बनाना चाहते हैं तो पानी आप ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसको थोड़ा टाइम के लिए हम लोग ऐसे करके मिला लेंगे, फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। और ये करी आप लोग किसी भी चीज़ों के साथ खा सकते हैं, जैसे कि रोटी के साथ, पूरी के साथ, पराठा के साथ, चावल के साथ, बहुत ही डिलीशियस रहेगा। देखिए पानी डाल दिया हूँ। पानी डालने के बाद इसको कुछ टाइम के लिए कवर कर लेंगे, जैसे कि दो चार मिनट के लिए कवर कर लेंगे। इसमें उबाल आ जाएगी, तभी हम इसको गर्मा गर्म सर्व करके इसका मज़ा ले सकते हैं चावल के साथ। हमारा उड़ीसा में फ़ेमस है चावल, जैसे कि अलग अलग राज्य में अलग अलग खाने को बहुत ही आ, आ, मतलब कि आदर से ग्रहण किया जाता है। हमारा उड़ीसा में भी चावल को हम लोग ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, तो ये स्पेशली चावल के साथ बहुत ही डिलीशियस रहेगी। तो अभी मैंने सर्व कर रही हूँ, आप लोग चाहे इसको रोटी, पूरी, चावल, नान किसी भी चीज़ों के साथ खा सकते हैं। होप कि ये रेसिपी आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल होगी। रेसिपी अच्छा लगी तो आगे ज़रूर शेयर करें, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करने के लिए बिल्कुल भी ना भूलें। लाइक के साथ साथ सुंदर सुंदर कमेंट्स करें ताकि मुझे आगे वीडियो बनाने के लिए थोड़ा सा इनकरेजमेंट मिले। मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक इसी वीडियो को देखते रहिए। Bye bye friends, take care, I love you, have a nice day.